हेलो फ्रेंट्स दू सब्सक्राइब एंड क्लिक ओन रिंग आइकन तो गेट फास्ट नॉटिफिकेशन वेल्कम फ्रेंट्स अलफ दियन पर लास्ट वीडियो मैंने देखा था कि इमपोर्ट हम कैसे कराते थे एक दूसरी कंपनी से हमने कंपनी ले थी माइडेटाट two वहां से लेजन और वाउचर को हमने इमपोर्ट किया था माइडेटा one कंपनी में और लास्ट वीडियो में मैंने आपको बताया था कि अगर आपको selected vouchers copy करने हैं तो वो कैसे करेंगे वही मैं आपको आज की class में बता रहा हूँ और export करना भी हम सीखेंगे PDF, Excel और JPGEG format के अंदर. डेटा के अंदर जब आप डेबुक पर जाएंगे display में डेबुक पर यहाँ पर आप देखेंगे माई डेटा 1 के अंदर हमारा कोई भी voucher नहीं है, माई डेटा 2 में हम जाएंगे और यहाँ से आप देखेंगे कि हमने 4 vouchers यहाँ पर रखे हुए हैं. तो माई डेटा 2 से मुझे दो voucher माई डेटा 1 में लेके जाने हैं. तो हमें करना क्या होगा, सबसे पहले तो जो voucher आप नहीं copy करना चाहते, उस पे आप Alt R को प्रेस कर दीजिए. जैसे मान लीजिए मुझे यहाँ से contra और receipt दो ही transactions को copy करना है, तो मैंने purchase पे Alt R और दुबारा से यहाँ पर विकास वाली entry पे Alt R प्रेस कर दिया है. अब यहाँ पे दो ही entry हमें visible हो रही है, वो दोनों entry हमारी temporary अभी day book से delete हुई है, अगर हम escape करके वापिस से आएंगे, तो वो entry हमें वापिस से show हो जाएंगी, वो entry यहाँ से delete नहीं हुई है, सिर्फ हम temporary उसे remove कर रहे हैं, तो Alt R प्रेस करते हुए, हमने दोनों entry को remove कर दिय है, और यहाँ पर Alt E, अब हम export करा देंगे, XML के अंदर, यहाँ पर my entry 2 नाम से मैंने इसे save कर दिया, लेकिन .xml आपको जरूर लगाना है, save करने के बाद आप से यहाँ पर वापिस gateway of tally से F3 प्रेस करके my data 1 पर जाना है, आप देखेंगे day book में अभी कोई entry आपके पास show न और यहाँ पर डाल देना है my entry 2.xml, एंटर करने के बाद आप वापिस से day book अपनी चेक करेंगे, तो आप देखेंगे contra और receipt voucher आपको show हो रहे हैं, एक चीज़ का आपको ध्यान रखना है कि दोनों company में same lasers होने चाहिए, अगर same laser नहीं है, तो पहले आप lasers को export करके उस company में import कर लीजिए, जिसमें आप voucher को लाना चाहते हैं, तो यह था हमारा पुराना जो हमने छोड़ा था last वीडियो में, अब अगर मुझे कोई भी voucher export करना है, तो उस voucher पे enter करने के बाद, alt e press करने के बाद, आपको यहाँ पर और भी format show होंगे, like आप देख सकते हैं, pdf format, jpg format format, html format, excel format और txt यानि की text file, sky, delimited format, इन formats में से आप किसी भी format में अपनी file को export कर सकते हैं, जो voucher आप select करे हुए हैं, उसको आप export कर सकते हैं, normally हम pdf यह jpg में export करते हैं, या excel में, मान लीजिए हम यहाँ से pdf लेते हुए export कर रहे हैं, और इसे d drive के अंदर हम export करने वाले ह में export करने के बाद, यहाँ पर open exported file, इसे हम देखना चाहते हैं exported करने के बाद, कि वो कैसी दिख रही है, तो देखिए यहाँ पर automatically export करते ही हमारी यह voucher जो हमने select करा था, वो pdf के रूप में खुल चुकी है, same as अगर हम excel format में लेना चाहें, तो excel format में भी ले सकते हैं, automatically, xls, x format का extensions apply हो जाएगा, open exported folder में हमने yes करना है, और enter करते हुए pass करा देना है, इस entry को आप देखेंगे, यह अब excel format में आपको show रही है, इसी तरीके से हम और भी formats को यहाँ पर use कर सकते हैं, alt e करके मान लीजिए, अपकी हम excel की जगह यहाँ पर jpeg format रख लेते हैं, और इस पर enter करते हैं, तो हमारी jpeg format में file save हो चुकी है, यह एक image type में हमारी file save हो चुकी है, जिसे आप attach कर सकते हैं, अपनी mail वगेरा में, pdf को भी हम mostly use करते हैं, pdf को attach करने में असानी होती है, हमार jpeg, excel या pdf format में आप अपने data को export कर सकते हैं, तो एक छोटा सा वीडियो था आपको बताने के लिए, next वीडियो में हम इससे related questions जो है practical वो करेंगे, अगर आपको कोई भी query है, import export data से related, तो वो आप comment box में लिख सकते हैं, इसमें बहुत सारी और भी चीज़े हैं, like हमें excel से data import करना है, वो हम TDL के format से copy कर सकते हैं, जिसकी जल्दी ही मैं एक और वीडियो आपके लिए upload करूँगा, आज के लिए वीडियो में इतना ही, बाकी के अपडिशन के लिए आप जुड़े रहिए, self अध्यन के साथ, thank you. हुआ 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 हाँ, जिसकी मैं के साथ कर पर दZAदी हैं, जिसकी मưng – जिसकी जए हैं, जिसकी जील्दी डिल्यकोसो Price ठाम Marshak